नमस्कार साथियों, मैं मास्टर vinod sir हाजिर हूँ एक और नए महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। देखिए, आज हम आपसे बात करेंगे अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार है, जो ये दूसरे नंबर का अधिकार आता है। वैसे हमने समानता के अधिकार का भी सेपरेट वीडियो जारी किया है और टोटल अधिकार को भी एक वीडियो बनाया है, तो हमारे वीडियो को जरूर देखें साथियों। देखिए, स्वतंत्रता का अधिकार है, ये है 19 से 22 आर्टिकल जो है, अनुच्छेद जो है 19 से 22 हैं, यहाँ तक ये है। और ये भी ट्रिक के साथ बताया हमने। देखिए, ट्रिक हम आपको बाद में बताएँगे, पहले आप देखना हमारे आर्टिक-, आर्टिकलों को। ये कह रहा है साथियों, आर्टिकल जो 19 है, इसमें लिखा है प्रत्येक नागरिकों को प्रेस में सूचना का अधिकार, कि प्रत्येक नागरिकों को प्रेस में अपनी बात कहने का और आरटीई के तहत सूचना का अधिकार मांगने का सब लोगों को अपना पूर्ण हक है, अधिकार है। जो लोग नहीं जानते वो लोग साथियों अपने अधिकारों का हनन करा रहे हैं, सीधी सी बात है। अगला है साथियों दोष सिद्धि का अधिकार, कि आपातकाल के दौरान भी, यानी आपातकाल के दौरान भी लोग अपना दोष सिद्ध करा सकते हैं। जैसे कई बार राष्ट्रपति शासन लगा होता है, फिर भी लोग अपने पिटते रहते हैं या, या अत्याचारों को सहन करते रहते हैं। साथियों, जिन लोगों को नहीं पता है, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट है आर्टिकल 20, इसे राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान भी निरस्त नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता? आपातकाल के दौरान भी निरस्त नहीं कर सकता। तो व्यक्ति आपातकाल के दौरान भी अपने न्याय मांग सकता है या न्याय के लिए गुहार लगा सकता है। ये आर्टिकल 20 है, इसमें लिखा है दोष सिद्धि का अधिकार। अगला है जीने या मरने का अधिकार भी है साथियों ये, तो ये हम कहेंगे जीने या मरने का अधिकार आर्टिकल 21। देखिए जो आर्टिकल 21 है, अब पेपर में पूछा जाता है भारतीय संविधान में वो दो अधिकार जिन्हें राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान भी निरस्त नहीं कर सकता, तो वो आर्टिकल ही पूछता साथियों। अगर ये लिख के देगा जीने का अधिकार तो हर इंसान करके आएगा, हर लड़का, हर छात्र, हर बेटी करके आएगी, लेकिन वो देता है अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 21, 22, 23, 24, 25 ऐसे देता है। तो इनमें से एक देगा 20 और 21 में से, तो 20 21 में से एक देगा तो वही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो साथियों अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान भी निरस्त नहीं कर सकता। अगला है 22वां, ये लिख रहा है बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार। ये क्या होता है साथियों, बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार? आप लोगों को पता होगा किसी भी जुर्म में या बिना जुर्म के भी उन्हें गिरफ्तार कर लेती है पुलिस। कई बार देखा होगा आप लोगों ने शक के दायरे पर।
ये नियम है साथियों, जिस व्यक्ति को बंदी बनाया गया है थाने में या निकटतम पड़ोसी अपनी कोई पुलिस चौकी है उसमें, तो 24 घंटे के अंदर सशरीर, यानी 24 घंटे के अंदर सशरीर व्यक्ति को निकटतम न्यायालय में पेश करना आवश्यक होता है साथियों। ये भी व्यक्ति का पूर्ण अधिकार है साथियों अपना आप में। तो अब हम आपको बताएंगे इन अधिकारों की ट्रिक है, बहुत ही शानदार ट्रिक है साथियों। यदि आपने दिल से वीडियो देखा है तो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। देखिए लाइन है, प्रेस में सूचना आई दो जने बंद कर दो। माना ये लाइन है, प्रेस में सूचना आई दो जने बंद कर दो। ये लाइन आप बार बार पढ़ेंगे, निश्चित रूप से आप दृढ़ विश्वास से कह सकते हैं कि अब हम स्वतंत्रता का अधिकार जीवन में कभी नहीं भूलेंगे। ऐसा ही दमदार वीडियो साथियों हमने समानता का अधिकार दिया है। समानता का अधिकार में भी हमने आपको बहुत शानदार ट्रिक दी है। यदि आपने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है तो साथियों हमारे उस वीडियो को जरूर देख लें। देखिए ये दे रखा है साथियों, प्रेस में सूचना आई दो जने बंद कर दें, तो यहाँ तक है प्रेस में सूचना जो आई है तो प्रेस में सूचना का अधिकार, तो ये हो जाएगा आर्टिकल 19, तो ये हो जाएगा प्रेस में सूचना का अधिकार। दो से हो जाएगा साथियों दो सिद्धि का अधिकार, और ये हो जाएगा साथियों आर्टिकल 20। जने से बना लेंगे हम साथियों जीने, जने से क्या बना लेंगे जीने, यानी जीने या मरने का अधिकार, ये हो जाएगा साथियों 21, 19, 20, 21 हो गया, और 21 में अगला आ जाएगा इसमें। और बंद से मतलब साथियों बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार, बंद से बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार कि जिन व्यक्तियों को निकटतम, जिन व्यक्तियों को किसी कारण से या विकारण से या अनावश्यक रूप से भी बंदी बना लिया जाता है, जिन व्यक्तियों को बंदी बनाया गया है उन व्यक्ति को निकटतम न्यायालय में सशरीर पेश करना होता है। तो साथियों आपको कैसी लगी हमारी ये वीडियो? यदि साथियों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे साथियों इस वीडियो के लिए हमने लाइक रखे हैं पचास पचास लाइक रखे हैं साथियों। जो भाई वीडियो देख रहा है इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे साथियों, और अपने निकटवर्ती फ्रेंडों पर शेयर कर दे। Thank you साथियों, हम हाजिर होंगे एक और ऐसे ही पॉलिटिकल के दमदार वीडियो के साथ। धन्यवाद साथियों।